Hi friends, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको ये देखिए ladies koti बनाना बताऊंगी। फ्रेंड्स, ये वीडियो मैं स्पेशली बिगनर्स के लिए बना रही हूँ, उनके लिए जो बिल्कुल भी स्वेटर वगैरह बनाना नहीं जानते हैं। इसमें मैं step by step करके सारी चीज़ें बताऊंगी कि किस तरह से कैसे करनी है, back part, front part, मुड्ढों की घटाई, गले की घटाई। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो उसे Like करें, Share करें और चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ तक बनाया हुआ है, ये हमारा back part है। और यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने थोड़ी दूर ये वाला डिज़ाइन बनाया हुआ है। तो इसे हम देखिए ये वाली डिज़ाइन हम फ्रंट में पूरे में यूज करेंगे, बट back part में पीछे की तरफ यहाँ पर देखिए हमने एज ए बॉर्डर इसे थोड़ा सा बनाया हुआ है, तकरीबन ये देखिए चार अंगुल हमने बनाया हुआ है। और back part में और फ्रंट पार्ट में हम इस डिज़ाइन को पूरे में ऑल ओवर अप्लाई करेंगे। और यहाँ पर देखिए चार अंगुल ये डिज़ाइन बनाने के बाद हमने ये पूरा पार्ट यहाँ तक हमने knit किया हुआ है, सीधे फंदे हमने बुन करके तैयार किया हुआ है। और यहाँ पर हमने इस डिज़ाइन को बनाने के लिए पीछे एक सौ सोलह फंदे पीछे के पार्ट में लिए हुए हैं। और मैं ये लार्ज साइज़ बना रही हूँ। अगर आप स्मॉल या मीडियम साइज़ बना रहे हैं तो स्मॉल साइज़ के लिए आप पंचानवे फंदे और मीडियम साइज़ के लिए सौ से एक सौ पाँच फंदे आप रख सकते हैं। और अगर आप एक्सल बना रहे हैं तो इसके लिए हमने पीछे के पार्ट में एक सौ बीस फंदे रखने हैं। और डबल एक्सल, ट्रिपल एक्सल के लिए आपने एक सौ तीस से एक सौ चालीस फंदे रखने हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरा लार्ज साइज है, एक सौ सोलह फंदे हमने यहाँ पर लिए हुए हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने उन्नीस के मल्टीपल में फंदे लेने होते हैं, प्लस दो फंदे एक्स्ट्रा। तो यहाँ पर देखिए मेरा उन्नीस छक्का एक सौ चौदह प्लस दो फंदे एक्स्ट्रा है। लार्ज साइज में हम जो है एक सौ दस से एक सौ पंद्रह फंदे रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक फंदा जो है एक्स्ट्रा कर लिया है ताकि मेरी डिज़ाइन अच्छे से एडजस्ट हो जाए। बट जैसे कि अगर आपको फंदा कम है, आपने सौ या एक सौ पाँच रखने हैं, तो फिर आपको जो फंदा एक्स्ट्रा हो रहा है, जैसे आपने सौ फंदे रखे हैं, मीडियम साइज आप बना रहे हैं, आपने सौ फंदा रखा हुआ है, तो आपने क्या करना है, उन्नीस पचे पंचानवे फंदे, पंचानवे फंदे हमारे डिज़ाइन के हो गए, प्लस हमारे पास पाँच फंदे एक्स्ट्रा हो रहे हैं। तो हमने क्या करना है, एक फंदा आपने और एक्स्ट्रा कर लेना है, यानी कि आपने एक सौ एक फंदे रखने हैं। तो तीन फंदे हमारा जो है इस तरफ आएगा और तीन फंदे इस तरफ। तो जो फंदे हमारे एक्स्ट्रा होंगे उन्हें हम हाफ हाफ, यानी कि छः फंदे हमारे एक्स्ट्रा हो जाएंगे अगर हम एक सौ एक फंदे रखेंगे तो जो उसमें से तीन फंदे इस तरफ और तीन फंदे इस तरफ जो है हम उल्टा बुन लेंगे स्टार्टिंग में, और लास्ट में हम तीन तीन फंदे उल्टा बनाएंगे। और बीच में हमारी ये जो पैटर्न है पूरी पैटर्न बनेगी, ध्यान से देखिएगा। लास्ट में यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, जो ये चीज़ है ये डिज़ाइन देखिए, तो इस तरह से हम उल्टा फंदा बुनेंगे तो ये डिज़ाइन में हमारा इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा और समझ में भी बिल्कुल नहीं आएगा। तो आपने यहाँ थोड़ी दूर उल्टा बुनना है, उसके बाद तो हमने ऑल ओवर सीधा बनाया हुआ है, तो आप उसके बाद पूरे डिज़ाइन को में सारे फंदे सीधे बना सकते हैं। लेकिन अगर आप ये डिज़ाइन पूरे में अप्लाई कर रहे हैं तो आपका जब जो फंदे एक्स्ट्रा हो रहे हैं डिज़ाइन से, आप उन्हें जो है दोनों तरफ आधा आधा करके उल्टा बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मेरा जो है एक सौ सोलह फंदे हैं। तो मैं आपको ये डिज़ाइन बता देती हूँ सबसे पहले। तो ये देखिए यहाँ पर हमने उन्नीस के मल्टीपल में अड़तीस फंदे प्लस दो फंदे एक्स्ट्रा रखे हुए हैं। हमारी ये डिजाइन फोर रोज की है, चार सिलाइयों में ये पैटर्न बन करके कंप्लीट हो जाता है और फर्स्ट रो से ही हम अपनी डिजाइन स्टार्ट करते हैं। तो पहला फंदा हमारा एज it is है, लेकिन हम पहली बार बना रहे हैं तो इसे हम जो है सीधा बना लेंगे, वरना हम इसे स्लिप करेंगे हर बार। इस तरह से। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा। दो फंदों का एक फंदा करेंगे इस तरह से, देखिए एक बार किया, फिर से दो फंदों का एक फंदा करेंगे दो बार, फिर से दो फंदों का एक फंदा करेंगे तीन बार। हमने तीन बार जो है स्टार्टिंग में दो फंदों का एक फंदा करना है, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे ये इस तरह से। अब देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे और छह फंदे हम जाली डालते हुए छह बार जो है बनाएंगे। यहाँ पर हमारी छह बार जाली पड़ेगी। देखिए ये जाली डालते हुए एक फंदा बनाया, धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली डालेंगे और ये दो, फिर धागा अपनी तरफ जाली डालते हुए तीन, धागा अपनी तरफ जाली डालते हुए देखिए सीधा फंदा बनाएंगे चार, चार, धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली डालेंगे इस तरह से सीधा फंदा पाँच, धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे और ये देखिए छः, छः फंदे जाली डालते हुए बनाए। अब धागा अपनी तरफ करेंगे। अब देखिए तीन बार हम दो फंदों का फिर से एक फंदा करेंगे, दो फंदों का एक फंदा किया, देखिए इस तरह से एक, फिर से दो फंदों का एक फंदा किया दो, फिर से दो फंदों का एक फंदा किया तीन। देखिए फ्रेंड्स अब मैं यहाँ पर हमारा एज it is को छोड़ के यहाँ से यहाँ तक जो उन्नीस फंदों का पैटर्न है हमने यही पूरी रो में रिपीट करना है। देखिए तीन बार हमने दो फंदों का एक फंदा किया, एक सीधा फंदा बनाया, छह बार हमने जाली डालते हुए बुना और फिर से तीन बार हमने दो फंदों का एक फंदा किया। तो जो तीन फंदे हमारे इस तरफ घट गए, तीन फंदे इस तरफ, तो ये जहाँ पर जो बीच में हमारे छह फंदे जाली डालते हुए बने हैं तो छह फंदे हमारे वापस से बढ़ जाएंगे, तो ये इक्वल उन्नीस फंदे वापस से हो जाएंगे। अब फिर से हमने तीन बार दो फंदों का एक फंदा करते हुए बुनना है। देखिए एक, फिर दो फंदों का एक फंदा करेंगे दो, फिर दो फंदों का एक फंदा करेंगे तीन। ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से फ्रेंड्स बीच में हमारा जो है छह बार दो फंदों का एक फंदा होगा। देखिए, और फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ छह बार जाली डालते हुए बनाएंगे। देखिए एक, धागा अपनी तरफ जाली डालते हुए दो, धागा अपनी तरफ जाली डालते हुए तीन, धागा अपनी तरफ जाली डालते हुए बनाएंगे चार, धागा अपनी तरफ जाली डालते हुए पाँच, धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली डालते हुए बनाएंगे छः। ये देखिए छः फंदे हो गए। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर देखिए दो फंदों का एक फंदा करेंगे। देखिए एक, और फिर दो फंदों का एक फंदा किया दो, इस तरह से, और फिर दो फंदों का एक फंदा करेंगे।
तीन। देखिए ये देखिए हमने तीन बार दो फंदों का एक फंदा किया। अब आखिरी में हमारा एज इट इज़ का फंदा है तो इसे हम धागा पीछे करेंगे और सीधा बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब बनाएंगे सेकेंड रॉ। तो फ्रेंड्स हमने सेकेंड रॉ में सारे फंदे जो है उल्टे बनाते हुए कंप्लीट करनी है। देखिए इस तरह से। तो हम सेकेंड रॉ कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए हमारी सेकेंड रॉ कंप्लीट हुई। अब हम बनाएंगे थर्ड रॉ राइट साइड से। तो यहाँ पर जो है पहला फंदा स्लिप करेंगे इस तरह से और बाकी के सारे फंदे हम सीधे बुनते हुए अपनी इस थर्ड रॉ को कंप्लीट कर लेंगे। फ्रेंड्स देखिए हमारी ये थर्ड रॉ कंप्लीट हुई और फोर्थ रॉ को हम रॉन्ग साइड से सारे फंदे उल्टे बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स देखिए हमारी फोर रॉज कंप्लीट हो चुकी हैं और इसी के साथ हमारा पैटर्न कंप्लीट हो गया है। देखिए यहाँ पे हल्का सा जिग जैग समझ में आ रहा है, जब हम और ज़्यादा बुन लेंगे तो ये बिल्कुल इस तरह से जिग जैग ये हो जाएगा जैसा इसमें है। तो हमने इन्हीं फोर रॉज को रिपीट करना है तो हमारी डिजाइन जो है पैटर्न बिल्कुल हमारा जो है ये इस तरह से बनता चला जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इतना बनाया हुआ है, चार अंगुल बॉर्डर बनाया हुआ है इस डिज़ाइन का। आप चाहें तो ऑल ओवर पूरे प्रोजेक्ट में ये डिज़ाइन अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके सेकेंड पार्ट में मैं आपको मुड्ढों की घटाई करना बताऊंगी कि मुड्ढे किस तरह से आपने घटाने हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम फिर मिलेंगे इसके सेकेंड पार्ट में मुड्ढों की घटाई को लेकर। तब तक के लिए बाय।